दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका my healthy product reviews channel में। और दोस्तों आज के इस वीडियो में यहाँ पर मैं आपसे बात करने वाला हूँ Patanjali के ashwagandha कैप्सूल और himalaya के ashwagandha टैबलेट के बारे में कि दोनों में से ज़्यादा फायदेमंद कौन सी होती है, दोनों में से ज़्यादा बेस्ट कौन सी होती है। देखिए दोस्तों, रिसेंटली मैंने वीडियो बनाया था इस himalaya के ashwagandha टैबलेट के ऊपर, तो वहां पर मुझे कुछ लोगों ने पूछा था कि सर Patanjali की ashwagandha अच्छी है या फिर himalaya की ashwagandha टैबलेट अच्छी है। तो आज के इस वीडियो में यहाँ पर मैं आपको इसी के बारे में बात करने वाला हूँ। देखिए दोस्तों, अगर आप इसी तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं प्रोडक्ट के कंपैरिजन के ऊपर तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक जरूर कर दीजिए। देखिए दोस्तों, ashwagandha को आयुर्वेद में उस्ताद जड़ी बूटी के नाम से जाना जाता है। ashwagandha जो है वो वजन बढ़ाने, बॉडी बनाने और कमजोरी में फायदेमंद होती है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में यहाँ पर हम बात करेंगे कि Patanjali की ashwagandha कैप्सूल बेस्ट है या फिर ये himalaya की ashwagandha टैबलेट बेस्ट है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम इसे तीन तरीके से कंपेयर करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे दोनों की प्राइस और पैकिंग क्या है, उसके बाद हम बात करेंगे दोनों में इंग्रेडिएंट्स कितने डाले गए हैं, इसके बाद हम बात करेंगे इजी वे ऑफ यूज क्या है और दोनों की क्वालिटी कैसी है। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो पे एक लाइक जरूर करना। सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं प्राइस और पैकिंग के ऊपर। तो पहले बात करते हैं इस Patanjali के ashwagandha के बारे में। तो देखिए ये कैप्सूल फॉर्म में है जिसमें आपको 20 कैप्सूल मिलती हैं, जिसकी जो प्राइस है वो है 50। तो 50 रुपए में ये आपको 20 कैप्सूल मिल जाएगी। वहीं पर बात करें himalaya के ashwagandha टैबलेट के बारे में तो इसमें 60 टैबलेट आती हैं, जिसकी जो प्राइस है वो है 150। तो वैसे अगर प्राइस और पैकिंग के तौर पर देखा जाए तो अगर आप 150 रुपए की ये Patanjali की ashwagandha लोगे तो ये आपको 60 टैबलेट मिल जाती हैं और ये 150 में ऑलरेडी 60 टैबलेट आती हैं। तो यहाँ पर प्राइस और पैकिंग के कंपैरिजन में ये दोनों ही विनर है। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं इंग्रेडिएंट्स के बारे में। तो देखिए इसमें दोनों में जो है वो ashwagandha के जड़ का पाउडर डाला गया है, लेकिन Patanjali की जो ashwagandha है उसमें पूरी जो जड़ है उसका एक्सट्रैक्ट भी है और पाउडर भी है, जो कि 390 mg और 50 mg में डाला गया है। हालांकि ये जो himalaya की ashwagandha टैबलेट है उसमें केवल रूट का पाउडर है जो कि 250 mg डाला गया है। तो रूट का जो पाउडर फॉर्म होता है वो काफ़ी अच्छा होता है। हालांकि वो आप पे डिपेंड करता है कि आप पूरी जड़ को इस्तेमाल करना चाहते हैं या फिर उसमें जो प्योर पाउडर निकलता है उसका इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो यहाँ पर अगर आप ज़्यादा मात्रा में जड़ का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो Patanjali ashwagandha विनर है। अगर आप प्योरिटी के साथ, स्टेबिलिटी के साथ जाना चाहते हैं तो ये himalaya की ashwagandha बेस्ट है। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं इजी वे ऑफ यूज के बारे में।
तो देखिए ये कैप्सूल फॉर्म में है जो कि Patanjali की ashwagandha, ये टैबलेट फॉर्म में है। कई लोगों को जो कैप्सूल है वो सूटेबल नहीं होती है तो आप ये ashwagandha टैबलेट ले सकते हैं, लेकिन अगर आप कैप्सूल के साथ कंफर्टेबल हैं तब आप ये Patanjali की ashwagandha ले सकते हैं। यहाँ पर मैं पर्सनली बात करूं कि मेरी दोनों में से फेवरेट ब्रांड कौन सी है, तो देखिए वैसे तो मेरी दोनों ही फेवरेट ब्रांड है, लेकिन जो पर्सनली मुझे अच्छा रिजल्ट मिला है वो मुझे इस himalaya के ashwagandha के साथ मिला है। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आपका ट्रस्ट किस ब्रांड पे ज्यादा है, आप किसको बाय करना चाहेंगे।